Subscribe Indian News Analysis channel and press the bell icon for the latest defense updates.
जय हिंद, I N Hindi के एक और नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपके लिए हम लेकर के आते हैं देश और विदेश की प्रमुख Defence Updates को। दोस्तों, हमारी पहली अपडेट भारत सरकार से है। भारत सरकार के द्वारा भारतीय वायुसेना के लिए 100 की संख्या में जो माइक्रो अनमैन एरियल व्हीकल्स हैं उनकी खरीद के लिए रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन इशू करी गई है, जहां पर 30 की संख्या में माइक्रो यूएवीज को हाई एल्टीट्यूड एरियाज के लिए खरीदा जाएगा और 70 की संख्या में जो माइक्रो यूएवीज हैं उन्हें सर्विलेंस पर्पज़ के लिए लिया जाएगा। इस आरएफआई में एक खास चीज़ है जो कि ये कहती है कि कॉन्ट्रैक्ट साइन होने के 12 महीनों के अंदर अंदर जो डिलीवरीज़ हैं वो शुरू हो जानी चाहिए और Indian air force को ये अनमैन एरियल व्हीकल्स मिलनी शुरू हो जानी चाहिए। Indian air force काफ़ी लंबे समय से इस प्रकार के अनमैन एरियल व्हीकल्स की तलाश में है जो कि छोटी हो और Indian air force की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरी करने में सक्षम हो। हमारी अगली बड़ी अपडेट लार्सन एंड टुब्रो से है। लार्सन एंड टुब्रो के अधिकारियों ने मीडिया से बात करते हुए ये कंफर्म कर दिया कि डीआरडीओ और लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा विकसित किया जा रहा Zorawar लाइट टैंक, जो कि भारत का इंडिजिनस लाइट टैंक है, उसकी चेचिस या हल कोरियन के नाइन वज्र पर आधारित नहीं होंगी, जिनका निर्माण लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी की सहायता से भारत में किया जा रहा है। उन्होंने कंफर्म किया कि जो Zorawar लाइट टैंक है हमारा, उसकी चेचिस और हल जो propose next generation main battle tank है उसकी डिज़ाइन पर आधारित होंगे। उन्होंने ये भी कंफर्म कर दिया कि ज़ोरावर में जो इंजन और ट्रांसमिशन है वो बेसिकली इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है, जबकि दूसरी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं, इक्विपमेंट्स हैं, वो मेड इन इंडिया है। आपको हम बताना चाहेंगे कि Indian Army को तकरीबन 350 की संख्या में इस प्रकार के लाइट टैंक्स की ज़रूरत है और ये ज़रूरत तब महसूस हुई जब भारत और चीन के स्टैंड ऑफ के दौरान चीन ने भारत के सामने अपने लाइट टैंक्स को डिप्लॉय किया। उसी दौरान भारत ने इन टैंक्स को खरीदने का फैसला किया था। आज के मॉडर्न वॉरफेयर में man portable air defence system कितने ज़्यादा घातक हैं, इसका प्रमाण हमने रशिया यूक्रेन युद्ध में कई बार देखा, लेकिन यूक्रेन के द्वारा एक ऐसा क्लेम किया गया है जो कि अगर सच है तो ये काफ़ी ज़्यादा चिंता की बात है। यूक्रेन ने क्लेम किया है कि उन्होंने महज 18 मिनट में रशिया के 4 की संख्या में KA-52 जो एलिगेटर अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं उनको मार गिराया है और दावा किया जा रहा है कि उन्होंने इन हेलीकॉप्टर को अमेरिका के जो Stinger man portable air defence systems हैं उनकी सहायता से मार गिराया है। आपको पता होना चाहिए कि जब से रशिया यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ है तो रशियन हेलीकॉप्टर्स के लिए जो सबसे बड़ी समस्या रही है वो man portable air defence system ही रही है और इस समय दुनिया के तमाम देश इसी से सीख लेकर के अपने खुद के जो मैन पैड्स हैं या तो उनको विकसित कर रहे हैं या फिर उनको खरीद रहे हैं, जिनमें भारत भी शामिल है और भारत ने हाल ही में अपने very short range air defence system का ट्रायल भी किया था।
एक तरफ जहां भारत के फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए स्वदेशी इंजन की तलाश है और अलग-अलग जो संस्थाएं हैं उनसे बात की जा रही हैं, जिनमें रॉल्स रॉयस, सैफरॉन और जनरल इलेक्ट्रिक शामिल है, वहीं डिफेंस सोर्सेज से बात करने पर कुछ चीज़ें पता चल रही हैं, जहां पर यह बताया जा रहा है कि इस समय डीआरडीओ एक ऐसे कदम को उठाने के बारे में विचार कर रही है जिसके अंतर्गत Kaveri Engine का एक अपग्रेडेड वेरिएंट तैयार किया जाएगा, जो कि इंडियन फाइटर एयरक्राफ्ट्स को ध्यान में रख करके बनाया जाएगा। हालांकि कावेरी ड्राई इंजन के अभी तक जो ट्रायल थे वो सफल थे, बस इनके हाई एल्टीट्यूड ट्रायल के बाद डीआरडीओ आफ्टर बर्नर सेक्शन पर काम शुरू कर चुकी है, जो कि इनमें इस्तेमाल किए जाएंगे, जिससे कि इनका थ्रस्ट पचासी से नब्बे किलोन्यूटन के बीच में होने की उम्मीद है। और ये भी माना जा रहा है कि शायद आने वाले भविष्य में इसका इस्तेमाल एलसीए तेजस में किया जाए, और अगर ऐसा होता है तो डीआरडीओ आने वाले निकट भविष्य में the Kaveri engine का एक और पावरफुल वेरिएंट तैयार करेगी, जो कि भारत के फ्यूचर एयरक्राफ्ट के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। भारत की संस्थाएं इस समय भारत के सेना के लिए किस प्रकार अलग-अलग प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही हैं, इसको हमने हाल ही में कई बार देखा। लेकिन इसी बीच आईआईटी मद्रास से एक बड़ी चौंकाने वाली अपडेट सामने आई है। आईआईटी मद्रास के डिपार्टमेंट ऑफ एरोस्पेस इंजीनियरिंग के द्वारा एक ऐसे आर्टिलरी सेल का प्रपोजल दिया गया है जो कि रैमजेट पावर्ड होगा, और अगर इसके डेवलपमेंट को हरी झंडी मिलती है तो इसे किसी भी स्टैंडर्ड 155 mm की हॉविट्जर से फायर किया जा सकेगा, और ये तकरीबन 78 किलोमीटर की दूरी से ही जो टारगेट है उनको डिस्ट्रॉय कर सकेंगी, यानी इनकी रेंज 78 किलोमीटर के आसपास बताई जा रही है। और ये Indian Army की जो लॉन्ग रेंज प्रिसीजन पावर है उसको काफ़ी इम्प्रूव करेंगी, और इसे डिफेंस एक्सपो 2022 में प्रदर्शित भी किया जाएगा। देखना ये है कि भारत सरकार और भारतीय सेना इसमें अपनी कितनी रुचि प्रदर्शित करती हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट Indian Army के लिए प्रपोज किए गए एक टैंक किलर को लेकर के आ रही है। Grid boards technologies private limited के द्वारा टाइटन ऑटोनोमस टैंक किलर को प्रदर्शित किया जाएगा, जो कि भारत डायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाई गई अमोघ थ्री नेक्स्ट जनरेशन की fire and forget man portable जो एंटी टैंक मिसाइल्स है उनसे इक्विप होगा। गौर करने वाली बात यह है कि इसमें एंटी टैंक वॉरहेड का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि तकरीबन 650 mm तक के जो एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर है उनको पेनिट्रेट करने में सक्षम होंगी। ये एक टन वजनी मल्टी यूटिलिटी कॉम्बैट व्हीकल होगा, जो कि अलग-अलग प्रकार के वेपन पेलोड से, वेपन सिस्टम से इक्विप किया जा सकेगा। और डिफेंस एक्सपो 2022 में ये एक प्रमुख आकर्षण का केंद्र होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इसको प्रदर्शित किया जाएगा और इसकी ताकत के बारे में विस्तार से बताया भी जाएगा। तो फिलहाल के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।